चार सो तीन उत्तर प्रदेश की विधान सभाओं में ये तिरंगा यात्रा आयोजित की जाएगी 14 तारिक को जैसा मैंने बताया कि मनिश्य सौधिया जी की एक तिरंगा यात्रा और आयोध्या में है उसके बाद 403 विधान सभाओं में तिरंगा यात्रा होगी भारत की आनबान सान तिरंगे के नीचे खड़े होकर हम लोग संकल्प लेंगे कि उत्तर प्रदेश को भरस्टा चार मुक्त बनाएंगे उत्तर प्रदेश में किसानों को फसल का दाम मिलेगा गरीब के घर में 300 यूनिट बिजली फ्री की रोसनी होगी पानी मुफ्त मिलेगा नौजवानों के हाथों को रोजगार मिलेगा और नहीं रोजगार दे पाये तो बेरोजगारी भटता देंगे उत्तर प्रदेश में माताओं बहनों को सुरक्षा मिलेगी मुफ्त इलाज मिलेगा मुफ्त सिक्षा मिलेगी ये सपना हम सब लोग भारत माता की आनबांशान तिरंगे के नीचे खड़े होकर संकल्प लेके पूरा करेंगे और 403 विधान सभाओं में आमादमी पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ेगी